हम आज पढ़ाने चलने हैं राजब्योस्था का पाचवच अध्याए इसमें संग और उसके राजचित के बारें बताया गया है जैसे तो समिधान में भारत जो हमारा देश है, हमारे देश को दो नाम से पुगारा जाता है, ठीक है, पहले जो है भारत और इंडिया, भारत और इंडिया जो है, दो नामों से, दोनों नामों में बहुत मद्वेद था, मतलब कुछ जो भारत में जो समिधान के, जो कानून के जो मत्वची पारत और इंडिया को लह दो है अनुचिद एक में बारत आरथा अरधा इंडिया राज्यों का संग होगा इसका इक काम रखा गया है कि भारत आर्था इंडिया राज्यों का एक संग होगा । इससे इसे देख में संग का नाम और राजऊ्षेत ,idya है तो india और भारत दोनों नाम भारत के संधान में देशक के नामको डिसक्राइब किया गया है भारत और इंडिया से उसके बाद हम भारत का ए उसको तीन खागन में पढ़ते हैं यसे राज्यों के राज्चेथू संघ का राज्चेथा जव पर जो आरज dobर मीचले की राज्यों खे committee आपस को हममें बहरत में उसका रहा स्भू हम देखते हैं कि बारत बाध्य संघ्र का सम्व्क संव भारत राजियों का एक संग है तो संग सब्द को लिया गया है तो जैसे कि संग और परिसंग जिसको हम बोलते हैं समू तो इस सब्द को लिया गया है तो क्योंकि इस समू के जगे तो समू परिसंग ना रख करके राजियों का संग इसलिए बोला गया है क्योंकि राजियों के संघ से मतलब होता है संद्हा संद्ह हैसं संघ को इस लिए रखने Certology से रिल्येटर है लेकिन हमारे छो भारत है वह एक देश है तो किवल राजी यह होते हैं वह भारत को अलग अलग राज्यों में भाजित किया गया है के वल प्रसासिक्नीं के गया से अलग होने का खोई अधिकार नहीं नहीं बना सकता है यह राज संग बोल जाता है राज्यों का समू या परसंग नहीं बोला जाता है ठीक है तो संग सब्द का जो है संग सब्द को लेने का ये मतलब था उसके बाद आदा है राजचेत तो राजचेत में जैसे कि भारत का राजचेत रहे तो अब देखते हैं कि भारत के संग में भारत के संग में से हम अगर दिखे बात करते हैं थो भारत का संग से तो भारत के संग में हम धी संसर्भारत का जो संग हो राजों का एक संग है तो ख्रकॉस छहसे देखें तो राज छेत में इसको की यह का मतलब यहां घर हमकंदेंmost और जो केंद्र आदिकार होता है मतलब वह सभी जो है जैसे इसे इसे के अलावा भी तो इसमें सभी आते हैं राजियों के संग में भारत के संग में कियों राजियों के बारे में बताएगे लेकिन राजियों के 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 राजियों क माली जे अभी कुछ समय में अभी भारत का भारत के अंदर जो छेत्र हैं वो सामिल वो तो राज छेत्र या राज में आता है भारत राज्यों के सम्मों में होता है लेकिन हो सकता है कुछ छेत्रा यसे होते हैं जो बाद में सामिल किया जाए तो बाद में अगर सामिल किया जा कानून के तहद कोई भी देश किसी अंतर राश्टे कानून के तहद किसी छेतर पर अपना अधिगार अधिकार जमाता है ठीक है या युध में जीद करके उसको अधिकरित करता है और या फिर किसी बिले निद से अधिकरिद करता है तो वो सभी क्या होते हैं अधिकरिद छेत्र होते हैं तो वो होता है अधिकरिद छेत्र इसी को बोलते हैं अधिकरिद छेत्र बोलते हैं तो यह अधिकरिद छेत्र उसके बाद इसमें तीनों में एक में यह बताया गया कि नए राजों की पर्वेस था अस्थापना, तो जो संसदु है कानून की तहट, नए राजों की नए राजों की पर्वेस पर्वेस कर सकता है, इसमें दो तरीके के सकति है, नए राजों की परवेस मतलब जो राजे पहले से सामिल हैं, हमारे देश में जो पहले से ही विद्धिमार हैं, उनको राजे छीत में सामिल करने का अधिकार होता है, या फिर नए राज की अस्थापना करने का भी अधिकार होता है, तो नए राज की अस्थापना करने का उसक दो या दो से अथिक राज को मिला करके एक नया राज बनाया सकता है या एक राज के कुछ भाग को हटा करके एक राज में ही दो राजे बनाया जा सकते हैं मतलब इस तरीके से नया राज के स्थापना की जा सकती है या फिर किसी राज की सीमा में परिवर्तन कर सकता है या फिर उसके नामें भी परिवर्तन कर सकता है, मतलब राज की सीमा को घटा भी सकता है, ये भी अनुचेतिन में संसत को ये सकती है, कि वो राज की सीमा को घटा सकता है, या उसके नामें परिवर्तन कर सकता है, या फिर दो राजियों को मिलाकर एक राज के स्थापना कर सकत को अनिशे तिन के अंतर्गत मिलती है तो अब जैसे कि संसद किसी भी राज को यह दिकार नहीं होता है कि वो अपने राज की नाम में परिवर्तन कर सके या फिर अपने राज की सीमा में परिवर्तन कर सके उस तरीके से किसी राज को यह अधिकार नहीं है कि वो अपने राज के सीमा में परिवर्तन कर सके नाम में परिवर्तन कर सके तो यह कोई अधिकार ने इसको केवल संसत को ही का अधिकार प्राप्त है कि वो जो है कोई भी अगर ऐसा कोई विध्यक लाए जाता है जिसमें किसी राज को किसी राज के ना में परिवर्तन किया गया हो या फिर किसी राज के सीमा में परिवर्तन किया गया हो तो इस ताइब के विध्यक को बिना राश्पत की पूर्व अन अथोगी उसके बाल राश्वपत क्या करता है वह जो जो विध्यक लाजा जाता है उस विध्यक को जिस राज से सम् delegates होता है यह से उत्त अईट्टर पर्देश से वह समाद्ध विध्यक है तो राश्वपत जो है उसकी अनमत देगा ऌट उस विध्यक को राज की उस सम्मंधित राज को उस विध्यक को भीजता है विचार विमर्ज के लिए कुछ समय के लिए उस कुछ टाइम पीरेड के साथ वह भीजता है कि इतने समयकाल में जो है वो उसके आधा उस विध्यक पर विचार विमर्ज करके वो राश्पत को वापस कर सकता है य नहीं होता है वो चाहे तो उसके विचार को उसकी सलाह को सभीकार करें ना करें अगर नहीं करता है तो वैसे ही उस विध्यक को पारित किया जा सकता है दोनों सदनों में तो यह उसकी कारपडाली होती है किसी भी राज की सीमा में परिवर्तन या किसी भी राज की नाम में पर को सिस्की गई थी तो उसमें आगे बताएंगे कि किस तरीके से 20 से लाजैसे वे और प०्र्ण के राजित था जो एक भासा कर अज्दा को तो उसमें हम आगे बताएंगे भी उसके बाद आता है ऐसा कोई भी कानून मतलब की इसमें भी बताया मैंने की समिधान के जो संसोधन है मतलब जो राज की अस्थापना है या फिर नए राज की सिमय में परिवर्तन है या उसके ना में कार किया जाता है यह 3668 के अंतरगत नहीं आता है तो जैसे बताए कि संग उम उसके राच्छे जो ब्रेटिस सासनकाल में हमारी जो छे लगभग छे सो देशी रियासत थी तो छे सो देशी रियासत में करी 552 जो देशी रियासत तो फॉल जो तो ब्राज़े में और विया यह तो भारत के साथ जो है सम्लित हो गए थी लेकिन उसमें से तीन राज़े प्रांथ ऐसे ते जो नहीं सम्लित होएं जिसमें आता है हैदराबाद जुनागण और जम्मु कास्मिर जो होता उसको जब जम्मु कास्मिर कुछ समय के बाद जो है पाकिस्तान जो है जम्मु कास्मिर पर आक्रमण कर देता है जिससे एक बिले नीद के तहद बिले पत्र के तहद जो है जम्मु कास्मिर भारत में आकर के समलित हो जा जाता है और हैदराबाद को सायनिकवारवाई के तहत समलित कर लिया जाता है तो तीनों को 552 जो रियासत थी उनको जो है जोड़ लिया जाता जिसमें पहले टाइप की एज रखा गया था ब्रिटिस भारत के जो बड़े प्रांथ थे और 216 रियासतों को मिला करके मिला करके जो है एस रिड़े में रखा गया जिसमें से आता है आसम, बिहार, पंजाब, बंबई, माध्यपरांथ, सैंतुछेत्र, मद्रास, ओड़ीशा और पस्रिम मंगाल और 20 रिड़े में जो आते हैं वो होते छोटे जो चोटी बिटिस प्रांथ थे और वो बिटिस भार और त्रावण कोर इन सब को मिला करके बनाया गया उसके बाद आता है एकसर्ट विदेशी एकसर्ट देशी रियास्तों को मिला करके सी स्रेडी का बनाया गया जिसमें से अजमेर, भोपाल, विलासपूर, भिहार, कुर्ग, दिल्ली, हिमाचल पर्देश और कच, माड़िप जो भारत समलित करता है तो ऐसे छेद्र को वो किस में रखेंगे डिस रेड़ी में रखा जाता था ठीक है तो यह इस इसमें जो है जितने भी देशी रियासती उनको मिला करके चार से रियों में राजपुनार कठन आयोग जो है आसे सम्मंदित जैसे राज के नए नए रा में जैसे बताया कि जितने भी 500 रियास्ते तो 600 रियास्तिों को मिलाकर के कितने राज Philip 노래 में डिवाइड किया कि था था मैंने बताया था 500 मैं 550 252 मिलकरके भारत एक भारत देश बन गया था और बाकी जो थी वो पाकिस्तान में विले हो गई थी लेकिन पांसो बावन में पांसो उन्चास भारत में विले हो गई लेकिन तीन जो है वो नहीं हुई थी मैंने बताया था तो बाद में उसको भी विले कर लिया गया था उसके बाद जो ह जार स्रोडों में डिवाइड कर दिया गया था जरूरत क्या पड़ गई कि नैये राज्यों का पुनणरगतन या ने राज्यों के सीमा परिवरतन में क्या या फिर नाम में Parior Wa face करने की जरूरत क्यों यह होता है क्योंकि उसके आधार पर जो नाम दिये गए थे उसमें से दूसरे प्रांत के जैसे बिटिस भारत के नाम की कुछ संस्कृत जहलगती रहती थी इसलिए हम अगर सोतंत्र हो गए हैं तो हम अपने आधार पर नाम ने परिवर्धन कर सकते हैं तो यहीं सब इस सब इससे परिवर्धन होता था तो राज इलहाबाद उचन्याले के एक सेवा निर्बित जो है नियाधिस थे जिनके आयोग में अधिस्टा में यह आयोग बनाया गया उन्होंने में अपनी रिपोर्ट सरकार को पेश की और उन्हें बताया कि किसी भी राज का पुनर्गठन जो होगा वह भासा के आधार पर होना सही नहीं होगा क्योंकि राज का पुनर्गठन के और परसासनिक आधार पर ही होना चाहिए लेकिन उसके बाद जो है यह मांग बढ़ती पनाई गई और यह समित बनाने के बाद इसने भी भासा के आधार को पूरी तरीके से नहीं नहीं करा लोगों के बीच में यह मांग बहुत जादा बढ़ गई थी तो क्योंकि उसमें केंद जो कांग्रेस के एक नेता थे राम लुलू करके तो उन्होंने जो उनकी वो खरताल के बाद जो है उनकी डेथ हो जाने के बाद जो है यह भारत सरकार के उपर दबाव पड़ा जिसके अधार पर पहली बार भारत को जो है भासा के अधार पर राज का पुनर्गठन किया गया तो भासा के अधार पर जो रा जो तेल्कु भासी छेद्र थे उसको आंठ पर्देश नाम दे दिया गया लेकिशसके बाद इसके बाद जसे में जो तमील नाडमें बना दिया गया तो इस और जब यह आंत्परदेश को एक नया राज भासा के अधार पर पुनार गठती किया गया तो यह मांगे और तरह थे थे बढ़ती चलिए क्योंकि सभी राजों की मांग भासा के अधार पर बनाने की बढ़ती चली गई तो उसमिक के बाद फजल अली फजल अली आओक के अस्थापना की गई तो फजल अली आयोग के दो सदर स्थ्थे के अम पढ़ियकर और एचन कुंजरू तो उनकी अधास्था में इस आयोग की सिपारिश की अधार पर जो है 16 करणी परिवर्तन करके ओर चेकर बमिष युद्य मतलब कि भारत में स्थापित होने का एक मुखकारण रहा है वासा के आधार पर यहां कि जैसे कि हम देखते हैं पाकिस्तान में बंगाली भासा वासी छेत्र होने के वज़े से उसमें जो है बहुत ज्यादा युद्ध हुआ था और स्री लंका में भी जो इसके वज़े से ग्रह युद्ध चला था तो जिससे भा लगों के बीच में एक ताकी भावना उद्वाओं नए राज्यों का गठन लिख लो नए राज्यों का गठन तो पहला राज्य जो है क्या है मैंने बताया था आंध्र परदेश कि आंध्र परदेश कि कब बना था मैं 1953 में किसे अलग हो करके बना है मद्रास्ते अलग हो करके बना चिक है जिसमें से एक क्या बना वह हो गया तमिल नर्ड और दूसरा आंध्र परदेश उसके राद आता है केरल केरल जो राज है वह वह भी जो है 1956 में 1956 में केरल राज की अस्थापना 1956 में की जाती है इसमें से केरल राज जो है त्रावण कोर और कोचिन कोचिन और त्रावण कोर और कोचिन राज उसके बाद तीसरा है करनाटक तीसरा राज जो अस्थापित क्या गया वह करनाटक राज अस्थापित क्या गया 1973 में 1973 में 1973 में जो है मैसूर को करनाटक नाम दे दिया गया था मैसूर को करनाटक नाम दिया गया चौथा है कि गुजरात और महाराष्ट गुजरात और महाराष्ट जो है वह 1960 में मुंबई से अलग हो करके बना है उसके बाद फिफ्ट नंबर पर आता है नागा लेंड क्या है फिफ्ट नंबर पर नागा लेंड है जो 1962 में नागा लेंड जो है 1962 में असमराज से अलग हो करके बना है किस से असमराज से अलग हो करके बना नागा लेंड उसके बाद शिक्स नंबर पर आता है हर्याड़ा हर्याड़ा जो है पंजाब से अलग हो करके बना है तो हम लेखते हैं हर्याड़ा पंजाब राज से अलग हो करके 1966 में बना है ठीक है उसका सेबन नंबर पर है उसके बाद हम सेबन्थ नंबर पर देखते हैं अरुडाचल परदेश जो है वह हिमांचल परदेश से अरुडाचल परदेश एक इन सासिल परदेश था हिमांचल परदेश जो हिमांचल परदेश से अलग हो करके बनाया गया है ठीक है तो हिमांचल परदेश से अलग हो मेगाले मड़िपूर और तिरपूरा तो मेगाले मड़िपूर और तिरपूरा जो है मेघाले राज जो था असम राज से ही इसको जो है अलग करके बनाये गया है तो असम राज से अलग करके बनाये गया है असम राज को एक मेघाले के पूर्ण दरजा दिया गया था राज का 1971 में उसके बाद 1971 में मड़पूर और तिर्प्रा को भी जो एक पूर्ण राज का दरजा दे दिया जाता है उसके बाद सिक्किम सिक्किम मिजोरम मिजोरम और अरुडाचल पर्देश और अरुडाचल पर्देश को पूर्ण राज का दर्जाते दिया जाता है मिजोरम सिक्किम जो है 1974 में एक समन्धित राज का दर्जा दिया गया था उसके बाद 1975 में इसको पूर्ण राज बना दिया जाता है 1975 में उसके बाद मिजोरम जो है मिजोरम राज को 1986 में पूर्ण राज का दर्जा दिया जाता है 1986 में पूर्ण राज का दर्जा दिया जाता है कर दिया गया था लेकिन एक संबंधित राज का संबंधित राज बनाए गया था इसके बाद उसका देखते हैं गोवा गोवा जो है दमन और दीब जो है गोवा दमन और दीब जो केंसाथ से परदेश थे उससे अलग कर दिया गया था 1987 में 1987 में गोवा को दमन और दीब से अलग कर दिया गया और इसको जो है दमन और दीब से अलग करके पूर राज का दर्जा 1987 में दिया गया उसके बाल चत्तिस गण उत्त्राखंड जारखंड यह सभी जो है दो हजार में चत्तिस गण उत्त्राखंड और जारखंड लेखते हैं चत्तिस गण जारखंड और उत्त्त्राखंड यह सभी दो हजार में संदो हजार में बनाए गया है तो चत्तिस गण जो है मध पर्देश राज से विवक्त करके बनाया गया चत्तिस गण जो है मध पर्देश राज से विवक्त करके बनाया गया और जारखंड जो है दिहार से और उत्त्त्राखंड जो है उत्तर पर्देश से विखक्त करके बनाय गया था उसके बाद है एक टेलांगना तेलांगना 2014 में आंध परदेश से अलग करके बनाया गया है है किbenौर साथ कि कुछ राजिए तो यह सभी राज का पता अर्चम कव echo और किस से वीदियो विद्क करके बनाए गए यह इस में उसमें अ कि पता है कि तो आज क्लास हमें फ़र्ण करते हैं और यह बताये इसमें जý वीदियो मेया कैसा लगा और अगर कोई adoreम है तो तो वीदियो को जादा से जादा लोगों में शेर करें और लाइक करें और सब्सक्राइब करें